हेलो गाईज स्वागत है आप सभी का विकास युनिवसिटी में और आज हम बनाने वाले हैं एक C program जो कि रहेगा C program to convert uppercase string into lowercase string ठीक है हम अपर case में जो alphabet है उनको हम lowercase में convert करेंगे और वो भी string के through ठीक है string का यूज करने वाले हैं हम आज ये एक string का function program रहने वाला है तो चलिए आये start करते हैं मैं zoom कर लेता हूं सबसे पहले तो देखिए मैं लगाऊंगा एक standard input-output header file और ये मैं क्यों लगाऊंगा आप सभी को मालूम है क्योंकि print app for scanf जो function है वो predefined होते हैं हमारे standard input-output header file म यहां पर लगाने वाला हूं और जो रहेगी यह एक string का program है तो मैं एक string header file यहां पर यूज कर लूँगा ठीक और अब यहां पर मैं लगाऊंगा integer main और यहां पर देखिए मैं एक character data type लेने वाला हूं और वो होगा मेरा string और इसकी length हम रखेंगे आप जितनी आपके string कि मैं यहां पर देता हूं चलो 20 देते हैं ठीक है और 20 से ज्यादा का मर लग कि इसकी length से ज्यादा हम अगर देंगे तो वो string कट जाएगा जैसे कि मैं यहां पर देता हूं आपको यहां पर देखिए मैंने विकास space SHAR में विकास शर्मा लिखा तो यह कितना इस string की कितनी length हुई मैं आपको उता देता हूं इसकी length हुई और यहां पर लेना चाहता हूं विरेवल आई और वो मैंने लिया integer का क्योंकि मैं अपना लूप लगाने वाला हूं एक लूप लगाके इस प्रोग्राम को करने वाला हूं ठीक यहां तक clear हो गया हमारा यह मैंने ले लिया एक variable string जिसमें मैंने कितना size दिया इसका 20 character type का और एक variable लिया आई integer data type का यहां तक हमारा clear हो गया अब देखिए यहां पर मैंने यहां पर print type function लगाया इसमें मैं क्या करूँगा user के through enter करवाऊंगा अपना string enter the string मैंने यहां पर क्या किया user से मैंने enter करवाया string done ओके यहां तक की line clear होगी अब मैंने यहां पर क्या कर रहा हूं क्यान एफ कर रहा हूं और स्ट्रिंग है यह हमारे पास तो स्ट्रिंग के लिए हम क्या लगाएंगे हम लगाएंगे परसेंटेज एस यहां पर परसेंटेज सी मत लगाना करेक्टर के लिए हम यहां पर लगाएंगे परसेंटेज क्यूंकि हम प्रोग्राम कर रहे हैं string का प्रोग्राम. क्लियर और यहां पे scan करेंगे str को यह हमने ले रहा रहा विरियाबल इसको अमने यहां पे scan कर लिया, ठीक है? जो यहां पे user एंटर कर वाएगा हमारा string वो कहां पे store होगा यहां पे. शेखे इस वाले वरेवल में यहां पी लिए है अब देखें यहां पर एक फॉर लूप लगाने वाला हूं यहां तक प्रोग्राम हमारा clear है समझाने वाला है बहुत ही शिम्पल था यहां तक का अब यहां पे देखिए मैंने एक loop लिया 0 से लेके 0 से लोगा मैं इस loop को Str ठीक 0 से लेके मैंने लिया loop कहां तक str जो मेरको कहां पे यहां पे जो user ने एंटर करवाया वा स्टरिंग वहां तक मैं एक loop लेने दन यहां तक clear है और यहां पे मैंने increment कर दिया loop ओके अब देखिए यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पर STI याँ तो string आएगा बट यहाँ पर मुझे चाहिए numerical value तो numerical value लाने के लिए मैं क्या कर लूँगा यहाँ पर मैं यहाँ पर एक function लगाऊँगा STR LEN जिससे क्या होगी string की length को find करने के लिए हम string की length को find करने के लिए हम एक function लगाते हैं जिसका नाम है STR LEN ठीक है मतलब string length अब यहाँ पर मेरे पास numerical value यहाँ पर आ जाएगी ठीक है यहाँ अब clear होगी आपको ठीक है अब इसके अंदर में एक loop लगाने वाला हूँ अब ध्यान से देखेगा loop क्या काम करेगा यहाँ पर एक condition लगाने वाला हूँ देखेगा क्या condition काम करती है यहाँ पर मैं इसको बोटा हूँ string यदि आपका string जो है अगर आपका जो string जो है अगर आपका जो string है वो बड़ा है या बराबर है किसके 65 के ज्यान से देखिएगा मैं समझाओंगा आपको कि मैंने यहां पर 65 बगेरा यह मैं क्यों लख रहा हूं इतना ही लख लो अगर आपका जो string है जो दिया हो श्ट्रिंग है वो 65 से बड़ा है और ठीक है और मैंने यह यहांपे लगाया एक operator और जो आपका string है ठीक है वो छोटा है यहां पर हम छोटा लेंगें खोटा है यहांब प्रावर है किसके 90 का है ठीक है अब यहांपे देखिए करीये condition को समझेंगे यहांपे मैंने क्या क्या लिया अगर आपका जो string है वो 65 से बड़ा है या 90 से हो तो क्या हो आभ यहां पर देखींगे तो क्या हो हैं तो जो स्ट्रिंग है हमारा उसमें क्या हो जो हमारा जो string है उसमें क्या हो अब ध्यान दिजेगा उस string में हम क्या कर देंगे उस string में हम add करने वाले हैं किसको 32 को अब बोलेंगे यार अब ये क्या कहानी है ये कहानी अभी मैं आपको बताता हूं ठीक है पहले मैं अपना पूरा प्रोग्राम यहां पर कर लेता ह अब printf मैं यहां पर करने वाला हूँ, यहां पर मैं result को print करवाने वाला हूँ, ठीक है, अब यहां पर मैं लिखूंगा lower case, lower case string, lower case string is, यह होगा हमारा percentage s, ठीक है, और str, ठीक है, यहां पर जो string आया था हमारा, उसको मैंने यहां पर print करवा दिया, as an answer, यहां पर हमारा answer store हो रहा है, answer कैसे store हो रहा है, जो हमारा string था, उसमें simple सी वाद है, जो भी यहां पर string हमने enter करवाया है, उसमें मैंने 32 plus कर दिया, और मैंने उसको यहां पर print करवा दिया, simple सी वाद, य यहां पे जो भी अंसर आया उसको मैंने यहां पे print करवा रच ओकी अब बोलेंगी आप यार यह क्या ताम जहां था सुल स्ट है कि यहां पे अपर रिटर्न भी करवा सकते यह जीरो रिटरन जीरो कर लो तो आप requests लिख लो एक ही यहां पर return zero कर वा सकते हैं यहाँ परiments लिख सकते हैं कुछ भी आप लिख सकते हैं अन《 सब यहां से मैंई कर रहा हूं और compile भी साथ के साथ हु जाएगा compile now कि यहां पर सेब करने के लिए बोर रहा है चलो खर देते हैं ृ स्ट्रिंग स्ट्रिंग नहां देता हूं स्ट्रिंग वन सेव ओके इन यहां पर मेरा मैं थोड़ी स्पैलिंग मिस्टेक कर दे थी अब फिर से एक वारी कंपाइल करते हैं यहां प्रेक्टर नॉट डिकले इंदस्कोप कोई वादनी रिटर्न कर लेता है आरी टी क्यूंकि कई वारी जो कंपाइलर होते हैं वो गैट ग्रेक्टर जैसे इसमें था वो क्या बता प्रिडिफाइंड ना हो ठीक है तब यह चीज़े प्रॉलम आती है यह नॉर्मल हो आती है कि आप कौन सा कंपाइलर यूज़ कर रहो मैं कर रहा हूं डैब सीप्लेश ठीक है अगर मैं टर्वुक यूज़ करता तो यह वाली हमको एरर नहीं आती है यह देखिए यह देखिए मेरे पास यहां पर आगया एंटर दस्टिंग अब मैं यहां पर क्या कर लेता है यहां पर आ गया है अब आप बोलेंगे यार यह कहानी कुछ समझ में आई नहीं हुआ कैसे सिंपल सी बात है यहां पर देखिए मैं एक प्रोग्राम और बनाया था मैंने यह प्रोग्राम भी आपको बताया हुआ है कि कैसे बनाता है इसका ट्रोडोरियल ने बनाया पढ और उसकी sky value मैंने यहां पर print कर वा दिये है अब इसको run करके देखते हैं enter your character मैं यहां पर क्या कर रहा हूं यहां पर कर रहा हूं तो यहां पर देखिए 65 लिखाओ आ रहा है यहां पर देखे 65 लिखा आ रहा है नहीं यहां पर डन यह बात आप याद रखेगा ए मैंने अगर प्रेंट करवाया तो एक ही एसकाई वैल्यू क्या है 65 ओके डन फिर से एक वारी रण करवाते हैं अब मैं क्या कर रहा हूं हम श्मॉल ए स्मॉल ए की सकाई वैल्यू यहां पर हम च्यक करते हैं मैंने है डिकिना दन अब मैंने देखे यहां पर स्ट्रिंग्वाले में जाओ यहां पर देखिए 65 था 65 मतलब क्या हुआ एसकाई वैल्यू मैंने एक ही यहाँ पर एसकाई वैल्यू लिए है कितनी 65 ठीक 65 से 90 तक हमारे जो capital letter की पर यहाँ पर प्रंट होती है और 32 मेंने क्या किया और देखर मैंने क्या logical यहाँ पर 65 क्या हमारे जो हमारे कि कि रीवैल्यू है एक ही वह कितनी हमारी 65 और यहाँ पर देख्ये प्लस करके मैंने यहाँ प्लस क्या क्रवाई थर्टी टू मेरं प्लस कर देता हूं। तो कितना आ जाता है है। यहाँ पर आ ग्हारा ग्हश्ट को प्रेंट कर başלה है। तब यहाँ पर यह सिंपल सा प्रोग्राम है तो अगर आपको संध आई हो 오른 गर्ट मिल हो तो यह वीदियो को लाइक arriv कрат किजिएगा और विकास इनिस्टे के चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा आप सभी का धन्यवाद बहुत है बाए